हेलो फ्रेंज आज हम बनाने जा रहे हैं चिली गार्लीक फ्राइड राइस बहुत ही आसान है इसे बनाना चलिए बनाना शुरू करते हैं चिली गार्लिक फ्राइड राइस बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ले लिया है बासमती चावल, आप किसी भी चावल का इस्तमाल कर सकते हैं, तो इसे यहाँ पर मैंने अच्छी तरीके से धो लिया है, अब यहाँ पर हम पानी गरम करेंगे, इसमें हम डालेंगे एक से दो च तक पका लेंगे 5-6 मिनिट का टाइम लगेगा इस चावल को हम अच्छे से पकने देंगे और आप इसे बीच बीच में चला करके चेक कर लीजिए यह चावल पके हैं या नहीं यह चावल अभी 50% कुग्ड है तो मैं इसे 90% टक पकाने वाली हूँ इसे 2-3 मिनिट के लिए औ बन करके तयार हो गया है यह देखिए इस तरीके से यह थोड़ा सा मैश भी होना चाहिए लेकिन ओवर कुक्ड नहीं होना चाहिए क्योंकि ओवर कुक्ड चावल में अगर आप फ्राइड राइस बनाएंगे तो अच्छे खाने में नहीं लगते हैं यहां पर यह रेडी है अब मैं गैस की फ्लेम को बन करती हूँ और इस चावल को हम तुरंत चान लेंगे ताकि यह गरम पानी में रहके ओवर कुक्ड ना हो जाए यह देखिए चावल को मैंने पानी से निथार करके इस च्छनी में रख लिया है इसे रखते हैं साइड में अब यहां पर हम एक काट लिया है और इसे हम 30 सेकंड तक भूनेंगे 30 तो 20 सेकंड तक भून लेंगे हमारा लहसुन जैसे ही बून जाए हम यहां पर डाल देंगे प्यास और प्यास को हम एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पर भून लेंगे आप चाहें तो लहसुन के साथ बारीक कटा हुआ अदर मिर्च मैंने यहां पर सिफ शिम्ला मिर्च और गाजर का इस्तमाल किया है आप चाहें तो यहां पर बीन्स भी डाल सकते हैं ब्रोकली डाल सकते हैं कॉली फ्लार या फिर कैबेज भी डाल सकते हैं अब इसे भी हम एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पर भूनेंगे जब तक हमा अब यहां पे हम डाल देंगे यह लाल मिर्च, लाल मिर्च डाल के बनाने से जो राइस होती है या फिर आप नूडल्स बनाएए इसका बहुत ही अच्छा पेस्ट आता है, वैसे अगर इस तरीके का लाल मिर्च आपके पास ना हो तो आप चिली फ्लेक्स का इस्तमाल भी कर स सकते हैं, यहां पे हमारी सबजियां फ्राय हो चुकी है अब हम यहां पे डाल देंगे यह चावल, अब इसमें मैं डाल दई हूँ दो चम्मच रेट चिली सॉस, दो चम्मच विनेगर, दो चम्मच सोया सॉस, अगर आपकी चावल की कॉंटिटी जादा है तो सॉस थोड़ चावल को बॉइल करते वक्त हमने नमक डाला था, इसलिए हम नमक थोड़ा कम डालेंगे और अब इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, चावल तूटने नहीं चाहिए, इसलिए साफधानी से अच्छा से मिक्स करेंगे अब आक externi में मैं यहाँ पे डाल दी हूँ थोड़ा सा spring onion garnishing के लिए ऑख़ची flame को बन करते हैं और हमारा चिली गार्लिक fried rice बन करके तयाराइब है friends यहां पे हमारी चिली गार्लिक fried rice बन करके तयार आगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सुस्क्राइब करिए थेंक यू, बाई बाई